Hey guys, welcome to my channel. So guys, आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे स्टॉक मार्केट में Intraday Trading Kya Hai. Guys, intraday trading stock market में एक बहुत ही पॉपुलर चीज़ है और Intraday Trading से बहुत सारे लोग बहुत सारे प्रॉफिट बनाता भी है मार्केट में और बहुत सारे लोग बहुत सारे लॉस करता भी है मार्केट में। गाइस, Intraday Trading एक रिस्क भरा चीज़ है, लेकिन सही तरीके से अगर Intraday Trading को किया जाए तो यहाँ पर आपको कुछ प्रॉफिट भी मिल सकता है। तो आज के वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे कि Intraday Trading Kya Hai, Intraday Trading करके बहुत सारे लोग बहुत सारे पैसे किस तरह से कमाता है और बहुत सारे लोग बहुत सारे पैसे किस तरह से गंवाता है, ये दोनों टॉपिक के बारे में बात करेंगे। अगर आप नहीं हैं स्टॉक मार्केट में और Intraday Trading के बारे में आपको कुछ भी नहीं पता है तो इस वीडियो को देखने के बाद Intraday Trading से रिलेटेड जो भी इंक्वायरी है आपका क्लियर हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं कि Intraday Trading Kya Hai स्टॉक मार्केट में। सो गाइस, स्टॉक मार्केट में हम लोग बेसिकली करते क्या है, स्टॉक मार्केट में हम बाय एंड सेल करते हैं, चाहे वो किसी सेगमेंट हो, किसी कॉन्ट्रैक्ट को हो या फिर किसी स्टॉक को हो। सिंपल एग्जांपल से हम स्टॉक से बात करते हैं। अगर आप स्टॉक मार्केट में किसी भी स्टॉक को खरीदना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए कि ये एस बी आई का स्टॉक है, आप इस स्टॉक को खरीदना चाहते हैं तो इसमें एक दो चीज़ होगा। पहला कि आप डिलीवरी में स्टॉक को खरीदिए। डिलीवरी में ख़रीदना यानी कि स्टॉक मार्केट में जो भी स्टॉक लिस्टेड है उसका जितना प्राइस है, जैसे यहाँ पर State Bank of India listed है, मैं कोई स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, ठीक है ना, जस्ट एग्जांपल के लिए आपको दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो स्टॉक है उसका प्राइस कितना है, आठ सौ सोलह रुपया। अगर आप आठ सौ सोलह रुपया दे के इस स्टॉक के एक स्टॉक को खरीदते हैं तो ये खरीदना हो जाता है डिलीवरी, यानी कि आप पूरा उस स्टॉक का जितना वैल्यू है उतना वैल्यू उनको दे दिया और उन स्टॉक को आप ले लिया, जो कि कंपनी को आप यहाँ पर पैसे दे दिए। जो भी डीमैट अकाउंट में आप खरीदेंगे वहाँ पर आपको लिस्ट मिल जाएगा, वहाँ पर आपको बाय करने का ऑप्शंस मिल जाएगा। तो सिंपल आप बाय करना चाहते हैं तो आप इतना पैसा उनको दे दीजिए, वो स्टॉक आपके अकाउंट में आ जाएगा। ये हो जाता है डिलीवरी में ख़रीदना। तो डिलीवरी में ख़रीदने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इन स्टॉक का पूरा दाम देना पड़ेगा, राइट, आठ सौ सोलह रुपया। सो गाइस, अब हम बात कर लेते हैं कि Intraday Trading Kya Hai. देखिए, डिलीवरी ट्रेडिंग में आपको बता दिए कि इसका पूरा प्राइस दे के आपको खरीदना होगा, वो हो जाता है हमारा डिलीवरी में ट्रेड करना। अब Intraday Trading में क्या होता है कि Intraday Trading में कॉन्ट्रैक्ट रहता है पूरे एक दिन का, मतलब जिस दिन आप खरीदेंगे उसी दिन उसको बेचना है। लेकिन आपको क्या है, वहाँ पर वहाँ पर आपको आठ सौ सोलह रुपया नहीं देना पड़ेगा। यानी कि सपोज सपोज मान लीजिए कि आपके पास दस हज़ार है। दस हज़ार में अगर डिलीवरी में आप इन स्टॉक को ख़रीदना चाहेंगे तो इसका लगभग मान लीजिए कि आठ या नौ स्टॉक ही आप खरीद पाएंगे, क्योंकि आठ सौ सोलह रुपया दाम है। तो नौ स्टॉक खरीदते खरीदते आपका दस हज़ार कवर, तो दस हज़ार में आप इसका आठ या नौ, नौ मान लीजिए कि नौ स्टॉक खरीद पाएंगे अगर आप डिलीवरी में ख़रीदते हैं। लेकिन Intraday Trading जब आप करते हैं तो Intraday Trading में क्या होता है कि आप डिलीवरी में ख़रीदेंगे तो आपका दस हज़ार का वैल्यू दस हज़ार ही रहेगा, आपको नौ स्टॉक ही आप खरीद पाएंगे। लेकिन Intraday Trading में आपको लेवरेज मिल जाता है, यानी कि अब Intraday Trading में क्या होता है कि Intraday Trading जब आप करते हैं तब आपका दस हज़ार का वैल्यू ना दस हज़ार नहीं रहता है, ये दस हज़ार का वैल्यू लगभग पचास हज़ार के आसपास हो जाएगा, ठीक है ना। ये पचास हज़ार के आसपास हो जाएगा ये दस हज़ार का वैल्यू अगर आप Intraday Trading में करते हैं। पाँच गुना हो जाएगा आपका पैसे का वैल्यू। तो पचास हज़ार में आप कितना लगभग मान लीजिए कि इसका चालीस पैंतालीस स्टॉक खरीद पाएंगे पचास हज़ार में। यही Intraday Trading अगर करते हैं आप तो आप इसका लगभग मान लीजिए चालीस पैंतालीस स्टॉक आपको मिल जाएगा दस हज़ार में ही। दस हज़ार में ही आपको अगर आप Intraday में खरीदते हैं तो आपको चालीस से पैंतालीस स्टॉक मिल जाएगा। आपका पैसे को पाँच गुना बढ़ा देता है। वो ब्रोकर, वो जो डीमैट अकाउंट आप यूज़ करते हैं वो डीमैट अकाउंट आपको कितना दे रहा है रेज उसके ऊपर है। तो मैंने मिनिमम एक फाइव एक्स कर दिया, जो कि रहता है लगभग फाइव एक्स रहता है, पाँच गुना आपका वैल्यू बढ़ा देता है, ठीक है ना। लेकिन इसमें Intraday Trading में एक प्रॉब्लम है, वो क्या है पता है आपको, एक ही दिन में उसको ख़रीदना है एंड बेचना है, यानी कि एक ही दिन में नौ पंद्रह में मार्केट ओपन होता है, नौ पंद्रह में आप, नौ पंद्रह के बाद आप किसी भी टाइम में इसको खरीदिए Intraday Trading के लिए, आपको आपका पैसा तो पाँच गुना हो जाएगा, पाँच गुना के हिसाब से आप इसे खरीदेंगे, ठीक है ना। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वो एक ही दिन का अंदर, उसी दिन के अंदर, जैसे यहाँ पर एस बी आई के स्टॉक वन डे में देखिए लगभग चार परसेंट के ऊपर यहाँ पर बढ़ा है, राइट। तो एस बी आई के स्टॉक में अगर Intraday Trading किया जाता मान लीजिए पचास हज़ार से, तो इसका क्या होता है लगभग चालीस पैंतालीस स्टॉक आपको मिल जाता है, ठीक है। अब मान लीजिए कि ये स्टॉक साढ़े चार परसेंट यहाँ पर देख सकते हैं कि बढ़ा है, साढ़े चार परसेंट। अब सपोज मान लीजिए आप थोड़ा देर मार्केट ओपन होने के थोड़ा देर बाद में बाई किए होंगे, तो यहाँ पर आपको मान लीजिए कि हम अप्रोक्सीमेटली कि चार परसेंट जो प्रॉफिट यहाँ पर दिख रहा है हमें, कि जिस दिन का चार्ट है ये, उस दिन में चार पर साढ़े चार परसेंट ऊपर की गया है। अब जो चार्ट दिख रहा है आपको चार साढ़े चार परसेंट का प्रॉफिट, ये जिस दिन का चार्ट है उसी दिन का आपको दिख रहा है। तो मान लीजिए कि सपोज इस दिन आपने पचास हज़ार लगा के यहाँ पर इस स्टॉक में Intraday Trading किया था, आपके पास चालीस से पैंतालीस स्टॉक आ गया था, तो चार परसेंट लगभग साढ़े चार परसेंट आया, तो मैं चार परसेंट पकड़ता हूँ, तो पचास हज़ार का चार परसेंट कितना हो जाता है, दो हज़ार लगभग। तो आपको दो हज़ार का प्रॉफिट आपको मिल जाता। लेकिन आपका ओरिजिनल कैपिटल कितना था, दस हज़ार ही, दस हज़ार ही था ओरिजिनल कैपिटल। दस हज़ार से आपको दो हज़ार का प्रॉफिट मिल जाता। लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये तो प्रॉफिट में दिख रहा है ना, अगर लॉस होता, आपको मैं एग्जांपल के लिए किसी लॉस वाले स्टॉक को भी दिखाता हूँ ताकि आपको समझ में आए कि लॉस अगर होता तो लॉस किस तरह से होता आपको। तो एग्जांपल के लिए हम एक स्टॉक को यहाँ पर लाए हैं, देख सकते हैं जो स्टॉक लगभग आठ परसेंट का नेगेटिव है, आठ परसेंट माइनस गया है, ठीक है ना। तो अब मान लो कि सपोज आप इस स्टॉक में पैसा लगा दिए, इसको खरीद लिए, अभी आठ परसेंट नीचे चल गया, तो आप तो लगाए थे दस हज़ार, लेकिन आप इंट्राडे में लगाए थे इसलिए दस हज़ार का वैल्यू आपका पचास हज़ार हो गया था। तो पचास हज़ार के हिसाब से अगर आठ परसेंट का लॉस आपको होता है तो चार हज़ार का आपका लॉस, तो आपने दस हज़ार लगाया, चार हज़ार आपका लॉस हो गया, तो यानी कि आपका चालीस परसेंट कैपिटल ख़त्म एक ही दिन में। तो इस तरह से Intraday Trading में बहुत बड़ा बड़ा लॉस भी होता है और प्रॉफिट भी होता है। अब आपके नॉलेज के ऊपर डिपेंड है, अगर आप स्टॉक मार्केट में नए आए हैं ना तो आप डेफिनेटली लॉस कर दोगे, अगर पुराने हैं तो आपको नॉलेज होगा। आपको सिर्फ इतना पता करना है कि स्टॉक ऊपर जाएगा या नीचे, सिंपल चीज़ है, यही आपको बताएगा हर कोई, लेकिन ये पता करना बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है भाई। इसलिए ये इसमें आपका एक स्टॉप लॉस एंड एक प्रॉफिट का टारगेट भी फिक्स्ड करना है। स्टॉप लॉस और टारगेट क्या होता है कि आप लगाए हैं दस हज़ार में, आप लगाए हैं दस हज़ार कैपिटल, इसमें आपका फिक्स्ड है कि पाँच सौ का अगर लॉस होता है तो आप निकल जाएंगे, दो सौ का लॉस होता है आप निकल जाएंगे, या फिर सपोज हज़ार का लॉस होता है तो आप निकल जाएंगे। ये स्टॉप लॉस होता है। इससे ज़्यादा अगर लॉस होता है, अगर आप उसको बैठे रहते हैं, आपका अगर कोई स्टॉप लॉस नहीं रहता है तो आपका कैपिटल एक ही दिन में पचास परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट ख़त्म हो सकता है, क्योंकि आपको पाँच गुना कर रहा है ना आपका पैसा। आप दस हज़ार लगा रहे हैं Intraday Trading में, वो दस हज़ार दस हज़ार नहीं रहता है, पचास हज़ार रहता है। तो पचास हज़ार के हिसाब से आपको प्रॉफिट भी होगा और पचास हज़ार के हिसाब से आपको लॉस भी होगा। ये चीज़ होता है Intraday Trading में। और वही अगर डिलीवरी में ख़रीदते हैं तो डिलीवरी में दस हज़ार में कितना मिलता है आपको, नौ स्टॉक मिलता। तो नौ स्टॉक कहाँ मिल रहा था हमें, कहाँ पैंतालीस स्टॉक मिल रहा था, तो प्रॉफिट लॉस पैंतालीस स्टॉक के हिसाब से होता, और यहाँ पर नौ स्टॉक में होगा डिलीवरी में प्रॉफिट लॉस।
तो इससे क्या होता है कि जब डिलीवरी में ख़रीदते हैं ना तो आपका कोई बैरियर नहीं रहता है कि आपको एक दिन में बेचना है या एक महीना में बेचना है। जब आप डिलीवरी में ख़रीदते हैं तो आपका कोई बैरियर नहीं, डिलीवरी यानी कि स्टॉक के दाम जितना है उतना में ख़रीदना, राइट। स्टॉक का दाम जितना रहता है उतना में ही ख़रीदना डिलीवरी में मतलब। अब मान लो कि ये एक स्टॉक है, सपोज अदानी इंटरप्राइज, सिंपल फंडा है, अगर आप डिलीवरी में स्टॉक को ख़रीदते हैं तो स्टॉक का जितना प्राइस है उतना ही प्राइस आपको देना पड़ेगा और स्टॉक को आपको ख़रीदना होगा और स्टॉक को आप जितना दिन तक चाहे उतना दिन तक होल्ड कर सकते हैं। लेकिन वहीं अगर आप स्टॉक को Intraday Trading के लिए ख़रीदते हैं तो स्टॉक का जितना प्राइस है उससे पाँच गुना कम प्राइस में आपको मिल जाता है स्टॉक, लेकिन आपको उसे एक दिन में ही बेचना है एंड एक दिन में ही उसका जो भी ट्रेड है उसको ख़त्म करना है। अगर एक दिन में नहीं करते हैं, यानी कि नौ पंद्रह में मार्केट ओपन होता है उसके बाद खरीद सकते हैं, उसके बाद तीन तीस में मार्केट बंद होता है, तो तीन बजकर तीस मिनट से पहले आपको Intraday Trading में जो भी स्टॉक को आप खरीदे हैं उसे बेचना होगा। अगर आप सोचेंगे कि आप नहीं बेचेंगे तो आपका ब्रोकर जिस भी डीमैट अकाउंट से आप ट्रेड करेंगे वो जो ब्रोकर है वो खुद तीन तीन बजकर तीस मिनट से पहले आपका स्टॉक को बेच देगा, क्योंकि नियम यही है, रूल्स यही है, Intraday Trading में आप एक ही दिन होल्ड कर सकते हैं और डिलीवरी में खरीदेंगे आप सालों साल तक होल्ड कर सकते हैं, पचासों साल तक होल्ड कर सकते हैं, जितना दिन तक कंपनी रहेगा उतना दिन तक आप उसे होल्ड कर सकते हैं। लेकिन गाइस यहाँ पर एक चीज़ ये है कि Intraday Trading हो या फिर डिलीवरी में ट्रेडिंग करना हो, दोनों ही चीज़ में रिस्क है। डिलीवरी में भी आपको लॉस हो सकता है और Intraday Trading में तो बहुत ज़्यादा रिस्क रहता है। तो दोनों ही चीज़ करने से पहले आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड बहुत सारी जानकारी को जानना होगा, स्टॉक मार्केट को समझना होगा और हो सके तो किसी भी एक फाइनेंशियल एडवाइज़र से बात कीजिए जो आपको और भी अच्छे से मदद कर सकते हैं आपके स्टॉक मार्केट के जर्नी को कंप्लीट करने के लिए। अगर आप इसे नहीं लेना चाहते हैं तो यूट्यूब में बहुत सारे वीडियो है जिससे आप नॉलेज गेन कर सकते हैं स्टॉक मार्केट से रिलेटेड का, बहुत सारे लाखों वीडियो गिरा हुआ है, आप वहाँ से नॉलेज गेन कर सकते हैं। अगर आपको बुक्स पढ़ना है तो बुक्स का लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बुक्स का लिंक भी आपको मिल जाएगा। आप बहुत सारे बुक्स खरीद सकते हैं स्टॉक मार्केट से रिलेटेड से एंड वहाँ पर भी आपको अच्छा खासा नॉलेज मिल जाएगा। सो गाइस, स्टॉक मार्केट में किसी भी चीज़ को खरीदने से पहले, चाहे वो फ्यूचर ऑप्शन में हो, चाहे वो इंट्राडे में किसी स्टॉक को, चाहे वो डिलीवरी में खरीदने से पहले बहुत अच्छे से रिसर्च कर लीजिए, उसके बाद ही खरीदिए, क्योंकि हर एक चीज़ में आपको लॉस हो सकता है स्टॉक मार्केट में, राइट। ये आपको समझना है कि लॉस आपको हो सकता है, देख रहे हो ना खाली रेड ही रेड, तो लॉस भी आपको हो सकता है भाई। तो स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने से पहले खुद रिसर्च बहुत अच्छे से कर लीजिए, तभी स्टॉक मार्केट में पैसा लगाइए, चाहे वो आप किसी भी चीज़ में लगा रहे हैं। सो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना।
आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। और जाते जाते डिस्क्रिप्शन एक बार चेक कर लेना, डिस्क्रिप्शन में आपको बहुत सारे बुक्स मिल जाएगा स्टॉक मार्केट से रिलेटेड। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।